हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, जेपीएससी अन्य एग्जाम को ध्यान में रखते हुए Gatnachakr की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग भारतीय इतिहास के प्राचीन भारत के क्वेश्चन को देखते हैं ताकि एग्जाम में कोई क्वेश्चन यहाँ से आए तो आपका ना छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन। आज का टॉपिक है वैदिक काल। इससे रिलेटेड हम लोग पहले नोट्स को देखते हैं। नोट्स है, वैदिक शब्द वेद से बना है। वेद का अर्थ ज्ञान होता है। भारत में सैंधव संस्कृति के पश्चात जिस नवीन सभ्यता का विकास हुआ उसे वैदिक सभ्यता या आर्य सभ्यता के नाम से जाना जाता है। आर्य शब्द भाषा सूचक है जिसका अर्थ है श्रेष्ठ या कुलीन। काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, क्लासिकी संस्कृति में आर्य शब्द का अर्थ है एक उत्तम व्यक्ति। नेक्स्ट देखते हैं, आर्यों के इतिहास मुख्यतः वेदों से ज्ञात होता है, यानी कि वेद के आधार पर आर्य का इतिहास देखा जाता है। समानता वैदिक साहित्य की रचना का श्रेय आर्यों को दिया जाता है। आर्यों के मूल निवास स्थान को लेकर मतभेद है। प्रमुख इतिहासकारों ने इस पर अलग-अलग विचार व्यक्त किए हैं। पहला है कश्मीर अथवा हिमालय क्षेत्र, एल डी कल, महर्षि ब्रह्मश्री देश, पंडित गंगानाथ झा। नेक्स्ट है सप्त सैंधव प्रदेश, डॉक्टर अविनाश चंद्र दास। देविका प्रदेश मुल्तान, यहाँ के विद्वान डी एस त्रिवेदी। दक्षिणी रूस के विद्वान गार्डन चाइल्ड्स। मध्य एशिया के मैक्स मूलर। उत्तरी ध्रुव के पंडित बाल गंगाधर तिलक। तिब्बत के स्वामी दयानंद सरस्वती। जर्मनी के हार्ट एंड पेनका। हंगरी के ग्लाइकस है। तो ये सब विद्वान के नाम। पंद्रह सौ ईसा पूर्व से एक हजार ईसा पूर्व, उत्तर वैदिक काल एक हजार ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व। नेक्स्ट देखते हैं, ऋग वैदिक काल का इतिहास पुण्यता ऋग्वेद से ज्ञात होता है। ऋग्वेद में लोहे का उल्लेख नहीं है, ध्यान रखेंगे किसका उल्लेख नहीं है, तो लोहे का। उत्तर वैदिक ग्रंथों में लोहे का उल्लेख मिलता है। ऋग्वैदिक के नदी सूक्त में 21 नदियों का वर्णन मिलता है। कितने नदियों का? तो 21 नदियों का। और कौन सा है? उत्तर वैदिक ग्रंथों में किसका उल्लेख मिलता है? तो लोहे का। काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखेंगे। जिसमें सबसे पश्चिम में कुंभा तथा सबसे पूर्व में गंगा है। ऋग्वेद के अफगानिस्तान की चार नदियां क्रुमु, कुंभा, गौतमी और सुबास्तु का उल्लेख मिलता है। किन चार नदी है? क्रुम्बु, कुंभा, गौतमी और सुबास्तु। नेक्स्ट देखते हैं, ऋग्वेद में सप्त सैंधव प्रदेश की सात नदियों का उल्लेख मिलता है। ये नदियां हैं सरस्वती, पिपासा, परुष्णी, विस्तरा, सिंधु, सतुदी और अक्सकनी। ये सात नदियां का उल्लेख मिलता है।
नेक्स्ट देखते हैं, ऋग्वेद में यमुना नदी का तीन बार जबकि गंगा नदी का एक बार उल्लेख हुआ है। कितने बार हुआ है? तो यमुना नदी का तीन बार हुआ है, गंगा नदी का एक बार हुआ है उल्लेख। यह ध्यान रखेंगे, यहाँ से क्वेश्चन पूछने की संभावना है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें कश्मीर की एक नदी मर्दुवस्ता का उल्लेख मिलता है। कहाँ की है? तो कश्मीर। कश्मीर चर्चा में रहा था तो पूछने की संभावना बनती है। नेक्स्ट है, ऋग्वेद में सिंधु नदी को सर्वाधिक बार उल्लेख हुआ है, जबकि ऋग्वैदिक आर्यों की सबसे पवित्र नदी सरस्वती थी, जिसे मातेमतमा, देवीतमा एवं नदीतमा नदियों का प्रमुख कहा गया है। किसे कहा गया है? तो सरस्वती नदी। सिंधु नदी को उसके आर्थिक महत्व के कारण हिरण्य कहा गया है। किसके कारण? तो आर्थिक महत्व के कारण हिरण्य कहा गया है। इसके गिरने की जगह परावर्त अर्थात अरब खरब अरब सागर बताई गई है। गंगा यमुना के दोआब एवं उसके समीपवर्ती क्षेत्रों को आर्य ने ब्रह्मश्री देश कहा है। आर्यों ने हिमालय और विंध्याचल पर्वतों के बीच नाम मध्य देश रखा है। कालांतर में आर्यों ने संपूर्ण उत्तर भारत में अपना विस्तार कर लिया, जिसे आर्यावर्त कहा जाता था। चौदह सौ ईसा पूर्व के बोगजकोई एशिया माइनर के अभिलेख में ऋग्वैदिक काल के देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र और नासक का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट अब देखते हैं ऋग्वैदिक काल की नदियाँ। ये प्राचीन नाम है और आधुनिक नाम में इसका देखें तो अस्कनी को चेनाब, बिपाशा को ब्यास, परुष्णी को रावी, वित्सा को झेलम, कुंभा को काबुल, ग्रुम्बू को कुरम, गौतमी को गोमल, सुतावतु को स्वात, सदानीरा को गंडक कहा गया है। सुतुदु का सतलज, द्विदती को घाघर कहा गया है। नेक्स्ट फैक्ट देखते हैं, वैदिक साहित्य को श्रुति भी कहा जाता है। श्रुति का शाब्दिक अर्थ है सुना हुआ। भारतीय इतिहास में वेद सर्वाधिक प्राचीन है। ये चार है। कितने प्रकार के वेद हैं? तो चार प्रकार। कौन कौन? तो ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद को वेद, यत्री और त्रेयी कहा जाता है। प्रत्येक वेद के चार भाग सूक्त और दस हजार एक लाख पाँच सौ बावन ऋचाएँ हैं। एक हजार सत्रह सूत्र साकल में तथा ग्यारह सूत्र बालखिल में है। ऋग्वेद के दो से सात तक के मंडल प्राचीन माने जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, ऋग्वेद के मंडल एवं उसके रचयिता है। तो ऋग्वेद के प्रथम मंडल में मूर्छुमदा मेधातिथि है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये मंडल से क्वेश्चन आता है तो ध्यान रखेंगे। द्वितीय मंडल है गृत्समद, तृतीय मंडल विश्वामित्र, चतुर्थ मंडल के रचयिता वामदेव, पंचम मंडल के अत्रि, षष्ठम मंडल के भारद्वाज, सप्तम के वरिष्ठ हैं। अष्टम मंडल के कर्णव और अंगिरस है। नवम मंडल के सोम देवता और अन्य ऋषि। दसम मंडल विमदा, इंद्र, शची और अन्य है। नेक्स्ट देखते हैं, ऋग्वेद के तृतीय मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है। काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ से क्वेश्चन आता है, ध्यान रखेंगे। इसके रचनाकार विश्वामित्र है। ये सविता सूर्य देवता को समर्पित है। यह मंत्र ऋग्वेद के तृतीय मंडल में वर्णित है। ऋग्वेद के नौवें मंडल में सभी 114 सूत्र सोम को समर्पित है। काफी इंपॉर्टेंट है। कौन से मंडल में? तो नौवें मंडल। प्रारंभ में हम तीन वर्णों का उल्लेख पाते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय तथा वैश्य। शूद्र शब्द का उल्लेख सर्वप्रथम ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में हुआ है। ऋग्वेद के मंत्रों का उच्चारण करके यज्ञ संपन्न करने वाले पुरोहित को होता कहा जाता था। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। ऐतरेय तथा कौषीतकी ऋग्वेद के दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं। पतंजलि के अनुसार ऋग्वेद की इक्कीस शाखाएं हैं। ऐतरेय ब्राह्मण में शुनःशेप आख्यान का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट देखते हैं, यजुर्वेद में स्रोत एवं कर्म कांड वर्णित है। यह वेद गद्य और पद दोनों में है। यजुर्वेद के कर्म कांडों को संपन्न कराने वाले पुरोहित को अग्रवयु कहा जाता था। यजुर्वेद की दो शाखाएं हैं, कृष्ण यजुर्वेद जो पद और गद्य दोनों में है और शुक्ल यजुर्वेद जो केवल पद में है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। कृष्ण यजुर्वेद पद और गद्य दोनों में है, शुक्ल यजुर्वेद केवल पद में है। यजुर्वेद का अंतिम भाग ईशोपनिषद है, जिसका संबंध याकृत अनुसंधान से न होकर आध्यात्मिक चिंतन से है। शुक्ल यजुर्वेद की मुख्य शाखाएं काण्व तथा माध्यन्दिनी है। नेक्स्ट देखते हैं, शुक्ल यजुर्वेद की संहिताओं को वाजसनेय भी कहा गया है, क्योंकि वाजसनेयी के पुत्र याज्ञवल्क्य इसके दृष्टा थे। कृष्ण यजुर्वेद की मुख्य शाखाएं तैत्तिरीय, काठक, मैत्रायणी और कपिष्ठल है। शतपथ ब्राह्मण शुक्ल यजुर्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है। इसमें पुनर्जन्म का सिद्धांत, जल प्लावन कथा, पुरुरवा उर्वशी आख्यान तथा पुरुष मेघ का वर्णन है। साम का अर्थ अर्थ संगीत अथवा गान से होता है। सामवेद में यज्ञों के अवसर पर गाए जाने वाले मंत्रों का संग्रह है। जो व्यक्ति के इन मंत्रों को गाता था उसे उद्गाता कहा जाता था। सामवेद में कुल 1875 रचनाएं हैं, जिसमें 75 जबकि कुछ विद्वानों के अनुसार उन्यानवे को छोड़कर शेष सभी ऋग्वेद में भी उपलब्ध है। सामवेद की प्रमुख शाखाएं कौमोतीय, रमणीय तथा जैमिनीय है। नेक्स्ट देखते हैं, अथर्ववेद में बीस कांड, सात सौ इकतीस सूक्त तथा पाँच हजार नौ सौ सड़सठ मंत्र है। इसमें बारह सौ मंत्र ऋग्वेद के हैं।
कहा गया है। इसमें सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है। इसमें सामान्य मनुष्य के विचारों, विश्वासों और अंधविश्वासों का विवरण मिलता है। अथर्ववेद की दो शाखाएँ उपलब्ध हैं, पिप्पलाद तथा शौनक्य। याज्ञवल्क्य गार्गी के प्रसिद्ध संवाद का उल्लेख बृहदारण्यक उपनिषद में है। कठोपनिषद में यम और नचिकेता का संवाद उल्लेखित है। कठोपनिषद कृष्ण यजुर्वेद का उपनिषद है। सत्यमेव जयते शब्द मुंडकोपनिषद से लिया गया है। अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण गोपथ ब्राह्मण है। इसका कोई आरण्यक नहीं है। उपनिषद दर्शन पर आधारित पुस्तकें हैं, जिन्हें वेदांत भी कहा जाता है। उपनिषद का अर्थ शिष्य द्वारा ज्ञान प्राप्ति हेतु गुरु के समीप बैठना है। नेक्स्ट देखते हैं, उपनिषद में प्रथम बार मोक्ष की चर्चा मिलती है। यह शब्द श्वेतांबर उपनिषद में पहली बार आया है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। वेदांग की संख्या छः है। ये है शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। शुल्ब सूत्र में यह गृह वेदियों को मापने, उसके स्थान चयन और निर्माण आदि का वर्णन है। पुराणों की संख्या अठारह है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। अब हम लोग देखते हैं कौन कौन है। तो पहला मत्स्य, मार्कंड, भविष्य, भागवत, ब्रह्मांड, ब्रह्मवैवर्त, ब्रह्मा, वामन, बड़ा, विष्णु, वायु, अग्नि, नारद, पद्म, लिंग, गरुड़, कूर्म तथा स्कंद पुराण। इसकी रचना लोमहर्ष ऋषि और उसके पुत्र उग्रश्रवा द्वारा की गई थी। इसमें भविष्य काल शैली के कलयुग राजाओं का विवरण मिलता है। हिंदू पौराणिक कथा के अनुसार समुद्र मंथन हेतु मंथानी के रूप में मंदराचल पर्वत तथा रस्सी के रूप में सर्पों के राजा वासुकी का प्रयोग किया गया था। इसमें विष्णु ने कूर्मावतार धारण कर मंचांतर मंदराचल पर्वत को अपने ऊपर रखा था। ये पौराणिक कथा के अनुसार था। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अनु, ध्रुव, पुरु, यदु तथा तुर्वस को पंचजन कहा गया है। जन के अधिपति को राजा कहा जाता था। कुल परिवार की स्वामी पिता अथवा बड़ा भाई होता था। ग्राम की मुखिया ग्रामणी तथा विष का प्रमुख विषपति कहलाता था। दस राजयुद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में मिलता है। इस युद्ध में प्रत्येक पक्ष में आर्य एवं अनार्य थे। यह युद्ध परुष्णी नदी, आधुनिक रावी नदी के तट पर लड़ा गया था। दस राज युद्ध भरतों के राजा सुदास, ऋषु राजवंश तथा दस राजाओं के एक संग इसमें पाँच जन और पाँच लघु जनजातियों आलीन, पक्त, बलान, शिव और विष्णु के राजा सम्मिलित के मध्य हुआ था। इस युद्ध में सुदास की विजय हुई। सुदास के पुरोहित वशिष्ठ थे। ऋग वैदिक युग में राजा भूमि का स्वामी नहीं था। वह प्रधानतः युद्ध में जन का नेता होता था। विदथ आर्थों की प्राचीन संस्था थी। ऋग्वेद में पुरोहित, सेनानी तथा ग्रामणी का उल्लेख मिलता है। पुरोहित युद्ध के समय राजा के साथ जाता था। स्पर्श। गुप्त।
या कुल होती थी। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है ऋग वैदिक समाज पितृसत्तात्मक समाज था, मतलब पिता के आधार पर बांटा गया समाज था। वरुण सूक्त को शून्य सेप आख्यान से ज्ञात होता है कि पिता अपनी संतान को बेच सकता था। नेक्स्ट देखते हैं, ऋग वैदिक कालीन समाज प्रारंभ में वर्ग विभेद से रहित था। ऋग्वेद में वर्ण शब्द रंग के अर्थ में तथा कहीं कहीं व्यवसाय चयन के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम शूद्र शब्द मिलता है। इसमें विराट पुरुष के विभिन्न अंगों के चारों वर्णों की उत्पत्ति बताई गई है। विराट पुरुष के मुख से ब्राह्मण, भुजाओं से राजन, क्षत्रिय, उरु जंघा भाग से वैश्य तथा पैरों से शूद्र उत्पन्न हुए हैं। गोत्र शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में हुआ था। गोत्र शब्द मूल अर्थ है गोष्ठक अथवा वह स्थान जहाँ समूचे कुल का गोधन पाला जाता था, परंतु बाद में इसका अर्थ एक ही मूल पुरुष से उत्पन्न लोगों का समुदाय हो गया। गोत्र प्रथा की स्थापना उत्तर वैदिक काल में हुई थी। आर्यों द्वारा अनार्यों दिए गए विभिन्न नाम है अब्राह्मण, वेदों को न मानने वाले, अजमैन, यज्ञ न करने वाले, अनास, बिना नाक वाले, अद्रव्य, देवताओं को न मानने वाले, अव्रत, वैदिक व्रतों का पालन न करने वाले तथा मेघवाक कटुवाणी वाले। नेक्स्ट देखते हैं, शतपथ ब्राह्मण में पत्नी को पति की अर्धांगिनी कहा गया है। कहाँ कहा गया है? तो शतपथ ब्राह्मण में। यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है, ध्यान रखेंगे। ऋग्वेद में जायद स्तंभ अर्थात पत्नी ही गृह है कहकर उन्हें महत्व को स्वीकार किया गया है। कन्या के विदाई के समय जो उपहार और द्रव्य दिए जाते थे उन्हें वहुति कहा जाता था। स्त्रियों में पुनर्विवाह एवं नियोग प्रथा प्रचलित थी। नियोग प्रथा से उत्पन्न संतान क्षेत्रज कहलाती थी। समाज में सती प्रथा का प्रचलन का उदाहरण नहीं मिलता है। जो कन्याएं जीवन भर कुमारी रहती थी उसे अमाजू कहा जाता था। ऋग्वेद में घोषा, लोपामुद्रा, विश्वरा, अपाला आदि स्त्रियां शिक्षित थी, जिन्होंने कुछ मंत्रों की रचना भी की थी। लोपामुद्रा अगस्त्य ऋषि की पत्नी थी। नेक्स्ट देखते हैं, आर्य मांसाहारी तथा शाकाहारी दोनों प्रकार के भोजन करते थे। भोजन में दूध, घी, दही आदि का विशेष महत्व था। दूध में पकी हुई खीर क्षीर पाकोदन का उल्लेख मिलता है। जौ की सत्तू को दही में मिलाकर करम्ब नामक खाद्य पदार्थ बनाया जाता था। ऋग वैदिक काल में तीन प्रकार के वस्त्र प्रचलित थे, नीवी, वासस और अधिवासस।
स्त्री पुरुष दोनों आभूषण पहनते थे। ऋग वैदिक काल, रिंग सॉरी ऋग वैदिक आर्य आमोद प्रमोद का जीवन व्यतीत करते थे। रथ दौड़, घुड़ घुड़दौड़ तथा पासा खेलना भी उनके मनोरंजन का साधन थे। वाद्यों में झांझ, मंदिरे, द्विवेदी, करकिन, वीणा, बांसुरी आदि का उल्लेख मिलता है। आर्यों की संस्कृति मूलतः ग्रामीण थी। कृषि और पशुपालन उनके आर्थिक जीवन का मूल आधार था। ऋग्वेद में पशुपालन की तुलना में कृषि का उल्लेख बहुत कम मिलता है। ऋग्वेद के मात्र 24 मंत्रों में ही कृषि का उल्लेख प्राप्त होता है। उर्वरा या क्षेत्र कृषि योग्य भूमि को कहा जाता था। बुआई, कटाई, मड़ाई आदि क्रियाओं से लोग परिचित थे। ऋग्वेद में कुल्या, नहर, कूप और अवट खोदकर बने हुए गड्ढे, अश्वचक्र, रहट की चरखी आदि का उल्लेख है। ऋग्वैदिक समाज में व्यवसाय अनु अनुवांशिक नहीं थे। ऋग्वेद में तक्षा, बढ़ई, स्वर्णकार, चमकार, वाय, जुलाहे, कर्मा धातु चलता है कि सिंध और गंधार प्रदेश, गंधार सॉरी गंधार प्रदेश सुंदर ऊनी वस्त्रों के लिए विख्यात थे। व्यापार अदल बदल प्रणाली पर आधारित था। विनिमय के माध्यम के रूप में निक्स के उल्लेख हुआ है। व्यापार वाणिज्य प्रधानता पन्नी वर्ग के लोग करते थे। ऋग्वैदिक आर्य लोहे से परिचित नहीं थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखेंगे, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट देखते हैं ऋग्वैदिक कालीन शब्दावली एवं अर्थ। नीवी का अर्थ कमर के नीचे पहने जाने वाला वस्त्र, वात्सक कमर के ऊपर पहने जाने वाला वस्त्र, अधिवासस ऊपर से धारण किया जाने वाला चादर या ओढ़नी, तक्षा बढ़ई, कर्मा धातु धर्म करने वाले, वेकनाट सुदखोर, अरिख पतवार है, अरितु नाविक। नेक्स्ट देखते हैं वैदिक साहित्य में ऋग्वेद प्राचीनतम ग्रंथ है जिनमें हमें सर्वप्रथम बहुदेववाद के दर्शन प्राप्त होते हैं। यास्क से निरुक्त के अनुसार ऋग्वैदिक देवताओं की संख्या मात्र तीन बताई गई है। ऋग्वेद में एक अन्य स्थल पर प्रत्येक लोक में ग्यारह देवताओं का निवास मानकर उनकी संख्या तैंतीस बताई गई है। नेक्स्ट देखते हैं ऋग्वैदिक देवताओं का वर्गीकरण तीन वर्गों में किया गया है। पृथ्वी के देवता पृथ्वी, अग्नि, बृहस्पति, सोम आदि। आकाश के देवता वरुण, सूर्य, मित्र, पूषण, विष्णु, अश्विन आदि। अंतरिक्ष के देवता इंद्र, प्रचंड, रुद्र, आप, वायु, वात आदि। इंद्र को विश्व का स्वामी कहा गया है। इन्हें पुरंदर अर्थात किलों को तोड़ने वाला कहा गया है। ऋग्वेद में सर्वाधिक सूक्त 250 इंद्र को समर्पित है। इंद्र को आर्यों के युद्ध नेता तथा वर्षा का देवता माना जाता है।
ऋग्वेद में अग्नि को दो सौ सूक्त समर्पित है और वह इस काल के दूसरे सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता है। ऋग्वैदिक देवताओं में सोम को तीसरा स्थान प्राप्त था। वरुण को समुद्र का देवता एवं ऋग का नियामक माना जाता है। वरुण को वैदिक सभ्यता में नैतिक व्यवस्था का प्रधान माना जाता था, इसी कारण उसे ऋणस्थ गोपा भी कहा जाता था। नेक्स्ट देखते हैं, ईरान में वरुण को अहुर मंजिता तथा यूनान में ओरनोज नाम से जाना जाता है। ऋग्वेद के नौवें मंडल के सभी 114 मंत्र सोम को समर्पित है। नेक्स्ट देखते हैं, वनस्पति एवं औषधियों का देवता पूषण है। इनके रथ को इनके रथ को बकरे द्वारा खींचते हुए प्रदर्शित किया गया है। जंगल की देवी अरण्यानी जबकि ज्ञान की देवी सरस्वती थी। नेक्स्ट देखते हैं, उत्तर वैदिक काल में अनु, द्रुगु, त्रुसु, कृवि, पुरु तथा भारत भरत आदि जनों का लोप हो गया। शतपथ ब्राह्मण में कुरु और पंचाल को वैदिक सभ्यता का सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि बताया गया है। छंदोपनिषद के ज्ञात होता है कि कुरु जनपद में कभी ओले नहीं पड़े, नहीं टिड्डियों का उपद्रव के कारण अकाल भी पड़ा। उत्तर वैदिक काल में काशी, कोसल, कुरु, पंचाल, विदेह, मगध, अंग आदि प्रमुख राज्य थे। उपनिषद के कुछ क्षत्रिय राजाओं का उल्लेख प्राप्त होते हैं। विदेह के जनक, पंचाल के राजा प्रहलाद वाली, केकय के राजा अश्वपति और काशी के राजा अजातशत्रु प्रमुख थे। उत्तर में विराट, दक्षिण में भोज, मध्य में राजा कहा जाता था। नेक्स्ट देखते हैं, ऐतरेय ब्राह्मण में सर्वप्रथम राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत मिलता है। काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। ऐतरेय ब्राह्मण में कहा गया कि समुद्र पर्यंत पृथ्वी का शासक एकराज होता है। अथर्ववेद में एकराट सर्वोच्च शासक को कहा गया है। अथर्ववेद में परीक्षित को मृत्यु लोक का देवता कहा गया है। छंदोपनिषद और ब्रह्मदानक बृहदारण्यक उपनिषद में उद्दालक आरुणि एवं उनके पुत्र श्वेतकेतु के बीच ब्रह्म तथा आत्मा की अभिन्नता के विषय में संवाद है। अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है। वैदिक काल में सभा एवं समिति नाम के दो संस्थाएँ राजा की निरंकुशता पर नियंत्रित रखती थी। संभवतः सभा कुलीन बेहद मनुष्यों की संस्था थी जिसमें उच्च कुल में उत्पन्न व्यक्ति ही भाग ले सकते थे। इसके विपरीत समिति सर्वसाधारण की सभा थी जिसमें जनों की सभी व्यक्ति और परिवारों की प्रमुख भाग ले सकते थे। सभा का ऋग्वेद में आठ बार उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद में समिति का छह बार उल्लेख मिलता है। ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सभा का पूछेगा तो आठ बार और समिति का छह बार उल्लेख मिलता है। कहाँ? तो ऋग्वेद में।
उत्तर वैदिक काल में सभा में महिलाओं की भागीदारी बंद कर दी गई। नेक्स्ट देखते हैं, संहिता एवं ब्राह्मण काल तक समिति का प्रभाव कम हो गया और यह केवल परामर्शदायिनी परिषद ही रह गई। राजसूय यज्ञ में रत्न हर्विस उत्सव के समय राजा रत्निन के घर जाता था। अलग अलग ग्रंथों में रत्निनों की संख्या अलग अलग प्राप्त होती थी। शतपथ ब्राह्मण में सर्वाधिक बारह रत्नियों का उल्लेख है। देखते हैं, पुरोहित राजा का प्रमुख परामर्शदाता, सेनानी सेना का प्रमुख, ग्रामीण ग्रामीण का मुखिया, महर्षि राजा की पत्नी, सूत रथ सेना का नायक, संगृहीता कोषाध्यक्ष, भागदुक कर एकत्र करने वाला अधिकारी, अक्षबाप लेखाधिकारी, पालगल विदूषक, छात्री प्रतिहारी और देवारिक। नेक्स्ट देखते हैं, शतपथ ब्राह्मण तथा काष्ठक संहिता में गोविक कर्तन, गंधाक्षक तथा बढ़ई तथा रथ का रथ बनाने वाला का नाम भी रत्नियों की सूची में मिलता है। शतपथ ब्राह्मण में राजसूय यज्ञ विस्तृत वर्णन है। राजसूय यज्ञ में राजा का अभिषेक सत्रह प्रकार के जल से किया जाता था। नेक्स्ट देखते हैं, पारिवारिक जीवन ऋग वैदिक काल के समान था। समाज पितृसत्तात्मक था। ऐतरेय ब्राह्मण से पता चलता है कि अर्जीगत ने अपने पुत्र शूनशेप को सौ गाय लेकर बलि के लिए बेच दिया था। नेक्स्ट देखते हैं, उत्तर वैदिक काल में समाज चार वर्णों में विभक्त था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ऐतरेय ब्राह्मण में चारों वर्णों का कर्तव्यों का वर्णन मिलता है। क्षत्रिय या राजा भूमि का स्वामी होता था, वैश्य दूसरे को कर देते थे, अन्य सबल लिपिकृत। शूद्र को तीनों वर्णों के सेवक अन्यस्पृश कहा गया है। ऐतरेय ब्राह्मण में कन्या को चिंता का कारण माना गया है। कहा? तो ऐतरेय ब्राह्मण में। मैत्रायणी संहिता में स्त्री को धूत और मंदिरा की श्रेणी में रखा गया है। कहा? मैत्रायणी संहिता। बृहदारण्यक उपनिषद में याज्ञवल्क्य गार्गी का संवाद उल्लेख है। उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की दशा में गिरावट आई। नेक्स्ट देखते हैं, छंदोपनिषद में केवल पच्चीस वर्ष, गृहस्थ पच्चीस से पचास, वानप्रस्थ पचास से पचहत्तर, संन्यास पचहत्तर से सौ वर्ष। मनुष्य की आयु सौ वर्ष मानकर प्रत्येक आश्रम के लिए पच्चीस पच्चीस वर्ष आयु निर्धारित की गई। बौधायन धर्म सूत्र के अनुसार गायत्री मंत्र द्वारा ब्राह्मण बालक का उपनयन संस्कार बसंत ऋतु में आठ वर्ष की अवस्था में किया जाता था। ऋषुटुप मंत्र द्वारा क्षत्रिय बालक का उपनयन संस्कार ग्रीष्म ऋतु में ग्यारह वर्ष की अवस्था में होता था। जगती मंत्र द्वारा वैश्य बालक का उपनयन संस्कार शरद ऋतु में बारह वर्ष की अवस्था में होता था। वैदिक काल में जीविकोपार्जन हेतु नेक्स्ट हम लोग देखते हैं देखते हैं वैदिक काल में जीविकोपार्जन हेतु वेद वेदांग पढ़ाने वाला अध्यापक उपाध्याय कहलाता था। ब्रह्मवादिनी में वे कन्याएँ थी जो जीवन भर आश्रम में रहकर शिक्षा प्राप्त करती थी, जबकि साधु वधु विवाह पूर्व तक शिक्षा प्राप्त करने वाली कन्याएँ थी। गृहस्थ आश्रम में मनुष्य को पाँच महायज्ञ का अनुष्ठान करना पड़ता था। यह पाँच महायज्ञ है ब्रह्मयज्ञ, प्राचीन ऋषियों के प्रति श्रद्धा प्रकट करना, देवयज्ञ देवताओं का सम्मान, भूत यज्ञ सभी प्राणियों का कल्याणार्थ, प्रीत यज्ञ पितरों का तत्पर हेतु, मनुष्य यज्ञ मानव मात्र के कल्याण हेतु। शतपथ ब्राह्मण में एक कृषि की चारों क्रियाओं का उल्लेख हुआ है। ये है जुताई, बुआई, कटाई और मड़ाई। कांठव संहिता में चौबीस बैलों द्वारा हलों को खींचने का उल्लेख मिलता है। उत्तर वैदिक काल में उत्तर भारत में लोहे का प्रचार हुआ। उत्तर वैदिक साहित्य में लोहे को कृष्ण अयस कहा गया। तैत्तिरीय संहिता में ऋषि ऋण के लिए कुशीद तथा शतपथ ब्राह्मण में उधार देने वाले के लिए कुशीदिन शब्द मिलता है। माप की विभिन्न इकाइयाँ थी निक्स, शतमान, कृष्कल, पाद आदि। कृष्णा संभवतः बाट की मूलभूत इकाई थी। गुंजा एवं रत्न की भी उनके समान थे। रितिका को साहित्य में तुला बीज कहा गया है। शतपथ ब्राह्मण में पूर्वी तथा पश्चिमी समुद्रों का उल्लेख हुआ है। वाजसनेयी संहिता एवं तैत्तिरीय ब्राह्मण में विभिन्न व्यवसायों की लंबी सूची मिलती है। इनमें प्रमुख है प्रमुख है रथकार, स्वर्णकार, लुहार, सूत, कुंभकार, चर्मकार, रज्जुकार आदि। स्त्रियाँ रंगाई, सुईकारी आदि में निपुण थी। उत्तर वैदिक काल में ब्राह्मण सॉरी काल में व्यापार वस्तु विनिमय पर आधारित था। नेक्स्ट देखते हैं, उत्तर वैदिक काल में धर्म और दर्शन के क्षेत्र में महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए। ऋग वैदिक काल के वरुण, इंद्र आदि का स्थान प्रजापति विष्णु एवं रुद्र शिव ने लिया। यज्ञों में पशु बलि को प्राथमिकता दी गई और अन्य आहुतियाँ गौण होने लगी। राजसूय, अश्वमेध तथा वाजमेय जैसे विशाल यज्ञों का अनुष्ठान किए जाने लगा। अग्निष्टोम यज्ञ सात दिनों तक चलता था। पहली बार शतपथ ब्राह्मण में पुनर्जन्म का सिद्धांत का उल्लेख मिलता है। उपनिषदों में ब्राह्मण ब्रह्म तथा आत्मा के संबंधों का व्याख्या की गई। पुरुषार्थ की संख्या चार है, धर्म, अर्थ, काम तथा मोक्ष। धर्म, अर्थ तथा काम को त्रिवर्ण कहा गया है। गृह सूत्रों में सोलह प्रकार के संस्कारों का उल्लेख है। यह है गर्भाधान, पुंसवन, सीमंतोन्नयन, जातकर्म, नामकरण, निष्क्रमण, अन्नप्राशन, चूड़ाकरण, कर्णवेध, विद्यारंभ, उपनयन संस्कार, वेदारंभ के साथ समावर्तन, विवाह और अंत्येष्टि। नेक्स्ट देखते हैं गृह सूत्र में आठ।
राक्षस एवं पैशाच विवाह। तो हम लोग इस आज के वीडियो में वैदिक काल के नोट्स को देखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इससे रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे ताकि इसका हम लोग का कोई भी कंफ्यूजन ना रहे और एग्जाम में के लिए प्रैक्टिस हो सके। तो आज के लिए इतना है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.